हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, तो आप लोगों के लिए एक और खुशखबरी है और द Indian Navy ने भी वैकेंसी रिलीज करी है दोस्तों बीटेक के लिए। और सबसे खास बात, जो फाइनल ईयर के स्टूडेंट है वो भी एलिजिबल है और आपकी इसके लिए कोई भी रिटन एग्जाम नहीं होने वाला है। आपके जो सेमेस्टर के परसेंटेज है उसी के बेसिस पे ये आप लोगों को शॉर्टलिस्ट करेंगे और उसके बाद एसएसबी होगा और वहां पर आपका इंटरव्यू के साथ आपका सिलेक्शन होगा, मेडिकल एग्जामिनेशन होगा। तो दोस्तों क्या है पूरा प्रोसेस, क्या है लास्ट डेट, क्या है एज लिमिट, सब कुछ इस the Indian, the Indian Navy के बारे में इस वीडियो के अंदर जानते हैं। तो दोस्तों सबसे फर्स्ट अगर बात करता हूं, the Indian Navy services invite the application for the short service SSC के लिए आपके पास है ये, राइट। uh, सबसे खास बात, अप्लाई ऑनलाइन फ्रॉम 24 फरवरी 2024 से स्टार्ट हो जाएगा और लास्ट डेट जो एग्जाम फॉर्म फिल करने की दोस्तों वो टेंथ मार्च 2024 है। सर कोई एग्जाम रिटर्न होने वाला है? कोई रिटर्न नहीं होने वाला, सिर्फ आपको फॉर्म फिल करना है, राइट। कहां फॉर्म फिल मिलेगा, क्या चीजें होगी, वो सारा डिटेल आपको इस वीडियो के अंदर देने वाला हूं। सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों कि एलिजिबिलिटी कंडीशन क्या है, कौन-कौन, अ, एलिजिबल है इसके लिए और क्या कितने वैकेंसी है टोटल। तो दोस्तों यहां पर ब्रांच या कैडर की अगर बात करूं तो सबसे फर्स्ट है जनरल सर्विस जीएस कैडर, जिसमें बी बीटेक के डिसिप्लिन में मिनिमम 60% की रिक्वायरमेंट है, एग्रीगेट 60% की रिक्वायरमेंट है। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 50 है, जिसमें 15 वैकेंसी मैक्सिमम वुमेन के लिए भी हो सकती है, राइट। सर कौन एलिजिबल है इसके लिए? तो जिनका डेट ऑफ बर्थ सेकेंड जनवरी 2000 से लेकर 1 जुलाई 2005 के बीच में आता है और ये दोनों ही डेट राइट काउंटेड है, राइट। अगर आपकी 1 जुलाई 2005 भी है या फिर 2 जनवरी 2000 है तो ये दोनों ही जो डेट है ये आपके काउंटेड है, आप एलिजिबल होंगे। और जितने भी वैकेंसीज है सबके लिए ऑलमोस्ट सेम ही एज लिमिट दे रखी है, सेम ही डेट ऑफ बर्थ दे रखा है दोस्तों। सेकंड जो है वो पायलट की है और यहां पर पायलट में भी है naval air operation, operations officer NAOO की है और एयर ट्रैफिक कंट्रोलर एटीसी की है। सबके लिए जो, अ, एग्जीक्यूटिव, अ, ब्रांच है वो है दोस्तों बी बीटेक होना चाहिए, मिनिमम 60% होना चाहिए और साथ में टेंथ और ट्वेल्थ में भी आपके 60% होने चाहिए और साथ में इंग्लिश में जो टेंथ ट्वेल्थ में आप देते थे उसमें भी 60% से अबव मार्क्स आपके होने चाहिए, राइट, इंग्लिश में भी। ओके, ओके, मतलब दसवीं में भी 60% से ऊपर होना चाहिए, ग्या-, बारहवीं में भी 60% से अबव होना चाहिए और जो इंग्लिश का पेपर आपने लिखा है उसमें भी 60% अबव होना चाहिए, क्योंकि वो एयर ट्रैफिक है, आपको कम्युनिकेट करना होगा बाहर के लोगों से, तो वहां पर आपकी प्रोनाउंसिएशन बहुत अच्छी होनी चाहिए, इंग्लिश आपकी अच्छी होनी चाहिए। इस वजह से 20 वैकेंसी है पायलट की, 18 वैकेंसी है नेवल एयर ऑपरेशन ऑफिसर की और एयर ट्रैफिक एटीसी की 8 वैकेंसी है दोस्तों।
उसके बाद एक लॉजिस्टिक डिपार्टमेंट है, उसमें भी B BTech any discipline with the first class और MBA with the first class, BSc, BCom, BSc IT with the first class along with the PG diploma in finance, logistic, supply chain management, material management, right, या फिर एमसीए है या एमएससी इन आईटी है, फर्स्ट क्लास के साथ यानी 60% से अबो के साथ आप एलिजिबल हैं और टोटल 30 वैकेंसी है दोस्तों। उस 30 वैकेंसी में मैक्सिमम 9 वैकेंसी गर्ल्स के लिए, वुमेन्स के लिए रिजर्व किया गया है। Naval armament right inspectorate cadre NAIC, इसके अंदर भी BE BTech electrical, electronics, communication, information technology, right, M, ये सारे लोग एलिजिबल हैं। अगर आपके 60% से अबो हैं या फिर बीई बीटेक या और इलेवेंथ और ट्वेल्थ के अंदर भी 60% से अबो है और इसी के साथ साथ इंग्लिश में भी 60% से अबो है, आप यहां पर एलिजिबल हैं दोस्तों। ओके, 10 वैकेंसी है मैन और वुमेन के लिए, राइट, मैन वुमेन के लिए कोई सेपरेट नहीं किया गया इसको। इसी के साथ दोस्तों एजुकेशन अगर मैं बात करूं, एक education 60% MSc maths education branch की बात करूं, उसमें 6 वैकेंसी है और 12 वैकेंसी दी गई है, ठीक है। इंजीनियरिंग ब्रांच जनरल सर्विस जो था, जीएस था, राइट, उसमें एक 30 वैकेंसी है, उसमें बी बीटेक मिनिमम टेक्निकल जो ब्रांच आपके पास दे रखा है, ब्रांच के वाइज जो वैकेंसी दे रखी है वो क्या दे रखा है देखिएगा। जनरल सर्विस जो था जीएस, उसके लिए B BTech minimum 60%, mechanical, mechanical with automation, marine instrument, instrumentation, production, aeronautical, industrial engineering and management, control engineering, aerospace, automobile, metrology, mechatronics, instrumentation and control, ये सारे ब्रांच वाले इसको फिल कर सकते हैं। 30 वैकेंसी है, राइट। उसके साथ ही इलेक्ट्रिकल ब्रांच के लिए जो जीएस में दे रखा था उसमें इलेक्ट्रिकल के लिए वो ओवरऑल ओवर, ओवरऑल कंबाइंड बता रखा था टोटल, राइट, ओके, हाँ जी। तो यहां पर अगर बात की जाए 50, इसमें इलेक्ट्रिकल ब्रांच की अगर बात की जाए तो 60% से अबो होने चाहिए, राइट। इलेक्ट्रिकल के हो आप या इलेक्ट्रॉनिक्स के हो या इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स के हो, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन ब्रांच में हो रखा हो या इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेली कम्युनिकेशन ब्रांच में हो रखा हो, राइट। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी भी था कहीं पर, अच्छा वो नीचे था, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक्स टेली कम्युनिकेशन ब्रांच में हो, अप्लाइड इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में हो, इंस्ट्रूमेंटेशन ब्रांच हो, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंस्ट्रूमेंटेशन ब्रांच हो, इंस्ट्रूमेंटेशन एंड कंट्रोल हो, अप्लाइड इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंस्ट्रूमेंटेशन हो, पावर इंजीनियरिंग, पावर इलेक्ट्रॉनिक्स, आप सब इलेक्ट्रिकल ब्रांच के लिए एलिजिबल है और यहां पर 50 वैकेंसी है दोस्तों। यही चीज नेवल कंस्ट्रक्टर की अगर बात की जाए तो बी बीटेक होने चाहिए aerospace, metrology, ship technology, build technology, right, ocean engineering के अंदर, एरोनॉटिकल के अंदर, मराइन इंजीनियरिंग के लिए आप इसके अंदर एलिजिबल हैं और 20 वैकेंसी है टोटल इसके लिए दोस्तों। यहां पर अगर मैं बात करूं दोस्तों इस चीज के लिए कोई भी एग्जाम नहीं होने वाला है। अगर आप बीटेक पास आउट हो चुके हैं तो सेवेंथ सेमेस्टर मतलब आपके टोटल पर कुछ डॉक्यूमेंट लगेंगे, जो बीटेक के होंगे, सर्टिफिकेट लगेंगे, वो आपको चीजें फिल करनी होगी। बट अगर आप फाइनल ईयर में एलिजिबल कर रहे हो तो आप फाइनल ईयर वाले फॉर्म फिल कर रहे हो तो आपकी फिफ्थ सेमेस्टर तक के ही आपके क्या होंगे, मार्कशीट यहां पर लगेंगे, फिफ्थ और सेवेंथ सेमेस्टर तक के मार्कशीट।
एक और खास बात यहां पर दोस्तों, अगर आपके पास एनसीसी सर्टिफिकेट है तो आपको कट ऑफ में 5% का रिलैक्सेशन भी मिलेगा। तो अब मुझे याद आ रहा है बचपन में कहते थे एनसीसी ले लो बाद में काम आएगा, ये यहां पर काम आता है, right. Okay, who can apply, तो यार पोस्ट ग्रेजुएशन होना चाहिए या ग्रेजुएशन होना चाहिए, 60% से अबव होना चाहिए, ये सारी चीजें अप्लाई कर सकते हो। फॉर्म फिल करते टाइम सारे डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट होगी, सारे डॉक्यूमेंट पीडीएफ के फॉर्म में पहले से ही डाउनलोड करके रख लीजिएगा क्योंकि वहां पर जरूरी होगी। ओके, इसी के साथ साथ दोस्तों सिलेक्शन प्रोसेस क्या है मैंने आपको पहले ही बताया, कोई भी रिटर्न पेपर नहीं है, तो रिटर्न पेपर नहीं है तो फिर कैसे सेलेक्ट होने वाले हैं। आपको वेबसाइट का नाम याद रखना है, W W dot join Indian Navy dot G O V dot in slash file normal, ये सब छोड़ दो, डॉट इन, इस साइट पे आपको जाना है और आपको फॉर्म फिल करना स्टार्ट करना है 24 तारीख के बाद से। फॉर्म फिल करोगे, अपने परसेंटेज लगाओगे, डॉक्यूमेंट डालोगे, सारी चीजों के बाद परसेंटेज के बेसिस पे वो शॉर्टलिस्ट करेंगे और फिर आपको एसएसबी के लिए इंटरव्यू के लिए आपको बुलाया जाएगा और वहां पर आपके इंटरव्यू प्लस जो आपके पास, आ, आ, जो आपके पास मेडिकल, आ, टेस्ट होंगे उसके बेसिस पे आपका सिलेक्शन होगा दोस्तों। ये टोटल है, इसकी ट्रेनिंग का भी, आ, प्रावधान है जैसा रहता है, प्रोबेशन पीरियड भी रहेगा। पे एंड अलाउंस ग्रुप की अगर मैं बात की जाऊं दोस्तों तो दो, समझिएगा, the basic pay of SLT starts from the 56,100 जो जनरली होता है, right, along with the allowances are applicable. Further detail are available, आप चाहो तो इसी के ऊपर पूरी डिटेल आपको मिल जाएगा, फीस, जो सैलरी स्ट्रक्चर है वो किस तरीके की चीजें रहने वाली है। हाउ टू अप्लाई, तो दोस्तों इस साइट पे आपको जाना है join Indian Navy dot G O V और यहां पर आपको correct filling the personal particulars जो भी आपकी डिटेल पूरी जाएगी वो आपको फिल करना है। फिल सच ईमेल एड्रेस डालना है, फोन नंबर डालना है, वो डालना है। उसके बाद सेकंड, अगर आपने एनसीसी दिखा है तो एनसीसी के सर्टिफिकेट, टेंथ और ट्वेल्थ के सर्टिफिकेट, बीटेक के सर्टिफिकेट आपको इसको लगाने होंगे। अच्छा एक और, if any scanned document is not right legible और readable for the any reason the application will be rejected. जो भी आप स्कैन कर रहे हो कॉपी को उसमें हर एक चीज क्लियर दिखना चाहिए, ऐसा ना हो कि वो पढ़ नहीं पा रहे हो और अगर नहीं पढ़ पाएंगे तो वो आपके फॉर्म को रिजेक्ट कर सकते हैं दोस्तों। तो ये एक बहुत अच्छी जॉब अपॉर्चुनिटी है आप लोगों के लिए और इसी तरीके के अपॉर्चुनिटी को और जानने के लिए इस चैनल पे बने रहिए। मैं हूं Chandan Jha, till that thank you very much, all the very best, जय हिंद दोस्तों।